इस वीडियो में मैं बात करूंगा omega-3 fish oil पे। बॉडी में क्या चेंजेस आएंगी अगर आप 30 दिन रोजाना omega-3 fish oil खाते हैं। ह्यूमन बॉडी को नॉर्मल फंक्शन करने के लिए हेल्दी फैट्स की जरूरत होती है। इस पर मैं वीडियो में आगे मजीद बात करूंगा। Omega-3 fatty acids, fatty acids मतलब फैट का छोटा यूनिट, ये बहुत से छोटे यूनिट मिलके फैट बनाते हैं। Omega-3 एसेंशियल है बॉडी के लिए। इसका मतलब ये है कि हमारी बॉडी इन्हें खुद नहीं बना सकती, लेकिन हमारे दिल, दिमाग, आंखों को, जॉइंट्स को इनकी जरूरत होती है। और तकरीबन 70% पॉपुलेशन में omega-3 की कमी। अब सवाल जहन में ये आता है कि तेल तो हमारे खाने में बड़ी मिकदार में मौजूद होता है, तो फिर कैसे omega-3 फैट की कमी हो सकती है? इसी पे मैं बात करूंगा कि क्यों omega-3 की कमी है, और ये भी कि इस कमी को पूरा करने के लिए जब आप इसे अपनी खुराक का हिस्सा बना लेते हैं तो बॉडी में क्या चेंजेस आएंगी। Omega-3 आप कई तरीके से ले सकते हैं। fish oil एक तरीका है, preferably cod liver oil. Cod liver oil supplement में कुछ एडिशनल चीजें भी होती हैं, कुछ एक्स्ट्रा चीजें आपको मिल जाती हैं, जैसा कि vitamin D और vitamin A। ये दोनों नॉर्मल fish oil में नहीं मिलते। सस्ता fish oil आप ना लें, फायदे की बजाय नुकसान होता है, क्योंकि fish oil ऑक्सीडाइज्ड बड़ी जल्दी होता है, खराब जल्दी होता है। और सस्ते fish oil कैप्सूल्स में जो ऑयल यूज किया जाता है वो पुअर क्वालिटी और पुराना ऑयल यूज किया जाता है, रैंसिड ऑयल यूज किया जाता है ताकि इसकी कॉस्ट कम रखी जा सके। दूसरा बेहतरीन सोर्स है fatty fish, trout, pomfret, रहू, सालमन। मछली चर्बी और खाल समेत खाएं। Grass fed beef, grass fed मतलब कुदरती माहौल में बढ़ा हुआ जानवर, ना कि फार्म में। ग्रास फेड में omega-3 की मिकदार ज्यादा होती है। Organ meats, liver, heart, brain, even अंडे omega-3 का बेहतरीन सोर्स है। इसके साथ साथ प्लांट बेस्ड ऑप्शंस में वॉलनट, फ्लैक्स सीड, अलसी के बीज, बादाम, चिया सीड्स, इन सबसे आपको ALA मिलता है। एक्चुअल omega-3 नहीं मिलता, ये omega-3 प्रीकर्सर है। ALA से omega-3 बनता है। बॉडी में जाने के बाद इसे omega-3 में कन्वर्ट किया जाता है। इसे दो तरह के omega-3 EPA और DHA में कन्वर्ट किया जाता है। EPA हेल्प करता है inflammation को कम करने में, जिस्म में सोजिश कम करने में। तो अगर किसी में जोड़ों में inflammation है, आर्थराइटिस या हार्ट में inflammation हो सकती है, तो EPA इसे कम करने में हेल्प करता है। उसके बाद DHA हेल्प करता है ब्रेन फंक्शन इंप्रूव करने में। इनफैक्ट ब्रेन का ग्रे मैटर 20% हिस्सा DHA से मिलकर बनता है, या सेरिब्रल कॉर्टेक्स। तो यहाँ omega-3 fish oils memory improve करने में मदद करते हैं, कॉग्निटिव फंक्शन इंप्रूव होता है, अटेंशन, फोकस और लर्निंग इंप्रूव होती है। और ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। इसके बावजूद अक्सर बच्चे मछली या fish oil नहीं खाते। नॉर्थ ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज में ये मसला बहुत कॉमन है, चूंकि सर्दी बहुत ज्यादा पड़ती है, सर्दियां लंबे अरसे तक चलती हैं, धूप कम निकलती है। सर्दियों में ज्यादा सन एक्सपोजर ना होने की वजह से लोगों में vitamin D की कमी रहती है, लोग बाहर नहीं निकलते हैं। और vitamin D की कमी की एक निशानी है डिप्रेशन का बढ़ना। किसी को अगर आर्थराइटिस है तो वो सीवियर आर्थराइटिस में तब्दील हो जाता है। तो fish oil को बहुत सी बीमारियों की रेमेडी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। fish oil एक बेहतरीन सोर्स है vitamin D का। बच्चों को अगर आप कन्विंस कर लें फिश खाने के लिए या उन्हें आप fish oil दें, तो जो एक बहुत अहम बेनिफिट है वो है asthma और एलर्जी से बचाव, क्योंकि omega-3 लंग्स की inflammation को कम करता है, सांस खुल के आता है। inflammation या सोजिश के बढ़ने को ही एलर्जी कहते हैं कि बॉडी में किसी जगह पे inflammation बढ़ जाना और इसकी वजह से हिस्टामिन्स का रिलीज होना। इसमें मौजूद vitamin D एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज रखता है। इसलिए जब बच्चों में asthma होता है और उन्हें आप धूप में खेलने देते हैं तो asthma आहिस्ता आहिस्ता कम होता जाता है। नॉर्मली लोग fish oil लेना ही तब शुरू करते हैं अगर कोई हार्ट प्रॉब्लम या ब्रेन इश्यूज हैं, लेकिन इसके और भी फायदे हैं। और अगर आप रेगुलर बेसिस पे fish oil इस्तेमाल करते हैं और आप में ये सिम्टम्स हैं तो ये कम होती चली जाएंगी और इवेंचुअली ख़त्म हो जाएंगी। ड्राई आइज, खुश्क आंखें, ड्राई आइज में आप omega-3 के साथ vitamin A भी ज़रूर शामिल करें। फिर उसके बाद डर्मेटाइटिस, स्किन अगर ड्राई और स्केली है, आंखों का एक मसला जिसे एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन कहते हैं, इसमें उम्र बढ़ने के साथ साथ आंखों के पर्दे पे छोटे छोटे धब्बे आने लगते हैं जिससे आंखों की बेनाई मुतासर होती है। Omega-3 इसे रोकता है। आर्थराइटिस का भी पीछे जिक्र हुआ, दोनों तरह का आर्थराइटिस, रूमेटॉइड और ऑस्टियो, ये दोनों के लिए फायदेमंद है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से अगर एरिथमिया होता है, हार्ट बीट का अचानक से बढ़ जाना फिर कम हो जाना, ये फैटी लिवर को इंप्रूव करता है। फिर उसके बाद omega-3 का एक और बड़ा फायदा है, वो है इंक्रीज्ड कैल्शियम एब्जॉर्प्शन। जो कैल्शियम आप ले रहे हैं खाने के साथ, उसके साथ अगर आप omega-3 भी लेते हैं तो कैल्शियम सही से बॉडी में जज्ब हो पाती है। विटामिन डी कैल्शियम एब्जॉर्प्शन को 20% तक बढ़ा देता है, यहां तक कुछ स्टडीज में लिखा गया। कैल्शियम की कमी जिन लोगों में रहती है उनमें लेग क्रैम्प्स आने लगते हैं, टांगों में खलियां पड़ जाना, रात को सोने में भी मुश्किल होती है, नींद सही से नहीं आती, थकावट रहती है लेकिन सो नहीं पाते, मसल्स अकड़े रहते हैं, रिलैक्स नहीं कर पाते। औरतों में मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स की ये एक बड़ी वजह, और ये कॉम्बिनेशन में होता है, inflammation की वजह से ये सारी सिम्टम्स एक साथ भी हो सकती हैं। तो विटामिन डी यहाँ हेल्प करता है कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में, जिससे कि क्रैम्पिंग कम होती है। Omega-3 इंसोम्निया को कम करता है। अब कुछ लोगों को fish oil सूट नहीं करता, बर्पिंग ज्यादा होती है, या कुछ लोग एलर्जिक होते हैं fish oil से या फिश से, या वो लोग जो वीगन है, वेजिटेरियन है और सिर्फ प्लांट बेस्ड डाइट लेते हैं, मछली नहीं खा सकते, तो वो एल्गी supplements यूज कर सकते हैं, जो कि एक और सोर्स है omega-3 का, क्योंकि मछली का omega-3 भी फाइटोप्लैंक्टन से बनता है। मछली एल्गी और पानी में मौजूद दूसरे छोटे पौधे खाती है, तो इनके लिए एल्गी supplements एक ऑप्शन है। अब कुछ लैब्स ने एक सिंपल सा टेस्ट भी शुरू कर दिया है कि जिसमें आपके ब्लड का एक ड्रॉप लिया जाता है और उसे लैब में सेंड करते हैं और यहाँ ब्लड में मौजूद omega-3 को इवैल्यूएट किया जाता है, ओमेगा 6 और omega-3 की रेशोज को देखा जाता है। ओमेगा 6 की बात हुई तो नेक्स्ट मैं ओमेगा 6 पे बात करूंगा। अगर आप इस ग्राफ को देखें कि जिसमें ओमेगा 6 को omega-3 से कंपेयर किया गया, जो बात यहाँ जानना जरूरी है वो ये कि ओमेगा 6 fatty acids compete कर रहे हैं omega-3 के साथ, जिससे कि ये जाहिर होता है कि लोगों में omega-3 की कमी की वजह ये नहीं है कि वो fish oil नहीं खा रहे या omega-3 कम ले रहे हैं, बल्कि लोग इसका कंपेटिटर ज्यादा मिकदार में ले रहे हैं, जो है ओमेगा 6। खाने का जो तेल है जिसमें soya oil, corn oil, canola oil, cotton seed oil, बनोले का तेल, ये सारा ओमेगा 6 है। बॉडी में ओमेगा 6 और omega-3 की रेशोज इम्बैलेंस्ड हो रखी हैं। अब जो आखिरी पॉइंट है वो ये कि अगर किसी का गॉल ब्लैडर रिमूव हुआ है या अगर किसी में बाइल का फ्लो डिस्टर्ब्ड है, फैटी लिवर है, तो omega-3 इजीली एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा, मेटाबोलाइज नहीं हो पाएगा। या अगर गट inflammation है तो इसमें आप प्योरीफाइड बाइल सॉल्ट्स को भी ऐड करें। इससे ना सिर्फ omega-3 fatty acids की एब्जॉर्प्शन बेहतर होगी, बल्कि दूसरे फैट सॉल्युबल विटामिन जिनकी बॉडी को जरूरत है वो भी सही से एब्जॉर्ब हो पाएंगे। फैटी लिवर मैनेजमेंट पे जरूर काम करें। पिछले कुछ वीडियोस में इस पर डिटेल में बात हुई है। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।